Partner monetization policy, unoriginal content, limited originality of content, अगर इन तीनों चीज़ों से आप परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, आखिर ये प्रॉब्लम आती क्यों है हमारे पेज पे या प्रोफाइल पे, और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, इसको हम लोग ख़त्म कैसे करेंगे। और ज़्यादातर प्रॉब्लम ये कब होती है, जब सारे के सारे क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाते हैं और बस हमने मोनेटाइजेशन का ऑप्शन ऑन करना होता है, उससे पहले ये प्रॉब्लम आ जाती है। अब दिमाग ख़राब, भाई अब क्या करें, अब तो ये प्रॉब्लम आ गई। कोई कोई क्या करता है, उसको पता ही नहीं होता, वो मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई भी कर देते हैं, उसके बाद वहाँ से डिसअप्रूव हो जाती है आपकी मोनेटाइजेशन, क्योंकि आपके पेज पे या प्रोफाइल पे पहले से प्रॉब्लम है तो आपका मोनेटाइज होना ही नहीं है। तो इस वीडियो में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, वीडियो को बारीकी से देखें बगैर स्किप करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जमाल और स्वागत है आपका Jamal Tech Support पे। तो कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन चल रही होगी और हम आ चुके हैं एक फेसबुक पेज पे। ये पेज है और उस पेज पेज का नाम है कबड्डी कबड्डी। एक भाई ने मुझे ये पेज की आईडी भेजी है और उनको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसी आईडी के ज़रिए आपको भी समझाना चाहूँगा। आपको भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप कैसे उसको सुधारेंगे और आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। ये फेसबुक पेज है, उसके बाद हम लोग मैनेज में चलते हैं और मैनेज में आने के बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं मोनेटाइजेशन में, ठीक है। मोनेटाइजेशन में आने के बाद फिर इन स्ट्रीम ऐड पे क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है Partner Monetization Policies, ठीक है। इस पे अगर क्लिक करते हैं देख सकते हैं इनकी वीडियो भी कंप्लीट, मतलब वॉच टाइम भी इनका कंप्लीट है और फॉलोअर भी लगभग कंप्लीट होने ही वाले हैं और मिनिमम फाइव वीडियो वो भी कंप्लीट है, ठीक है। लेकिन अभी कुछ इनके फॉलोअर बाकी हैं। लेकिन अगर फॉलोअर इनके कंप्लीट भी हो जाते हैं तो इनका जो पेज है ये मोनेटाइज नहीं होगा, क्योंकि इस पे Partner Monetization Policy इशू आ चुका है, ठीक है। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे, देखें सी पॉलिसी इशू पे क्लिक करते हैं, यहाँ से ऐसे क्लिक कर देंगे, ऐसे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देखते हैं, देखें यहाँ पे देख सकते हैं limited originality of content, unoriginal content. इसका मतलब क्या हो गया कि आप किसी और की वीडियो डाल रहे हैं, आपका जो कंटेंट है वो ओरिजिनल नहीं है। तो जाहिर सी बात है ये सारी की सारी कॉपी वीडियो डाल रहे थे तो उस पर ये प्रॉब्लम आ गई है। अब ये बात हो गई, यहाँ तो आपने देख लिया ये दिखा रहा है, लेकिन बहुत से भाई, मतलब समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, बहुत से भाई क्रिएटर स्टूडियो में खोलते हैं, मेटा बिजनेस सूट में खोलते हैं, वो कहते हैं वहाँ भाई तो सब कुछ ग्रीन दिखा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो हम लोग चलते हैं क्रोम ब्राउज़र पे। अब देख सकते हैं यहाँ पे मैंने क्रिएटर स्टूडियो ओपन कर रखा है, ठीक है। क्रिएटर स्टूडियो में आने के बाद हम लोग चलते हैं सीधा मोनेटाइजेशन में। ऑलरेडी हम लोग मोनेटाइजेशन ऑप्शन में हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेटस, पेज का स्टेटस दिखा रहा है नो मोनेटाइजेशन ब्रीचेस, मतलब आपके पेज पे कोई ब्रीचेस नहीं है। तो इससे क्या बंदा समझता है, भाई मेरे पेज पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है तो आखिर ये क्यों हो रहा है। तो उसमें गलती क्या कर देते हैं, मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर देते हैं हम। लेकिन ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ऐसा कभी ज़िंदगी में नहीं करना आपको भूल के। अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं व्यू पेज एलिजिबिलिटी, इस पे क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करते ही कुछ आपके सामने देखें इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे ब्रांडेड कंटेंट का इनेबल है, सब्सक्रिप्शन इनेबल है, स्टार इनेबल है और यहाँ ब्रांडेड कंटेंट का जो है सेटअप करने के लिए कह रहा है, ठीक है। लेकिन हमने जाना है थोड़ा सा नीचे, इस पर एरो देखें, एरो बना हुआ, इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं in stream ad for on demand, ठीक है। इस पर लिख के आ रहा है पॉलिसी इश्यूज, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे क्लिक करना है व्यू क्राइटेरिया, इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे भी सेम वही प्रॉब्लम है, Partner Monetization Policies, ठीक है, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी लिख के दे रहा है नो मोनेटाइजेशन ब्रीचेस, ठीक है। और ये जो अपील का बटन होता है, ये आप देख लगे, अपील का जो बटन होता है इस पे लिखा हुआ है रिक्वेस्ट ऑन अनदर रिव्यू। तो इन्होंने क्या किया है, पहले शायद इन्होंने यूज कर लिया है, ये ग्रीन, ये ब्लू होना चाहिए, ये अगर ब्लू होता तो आप यूज कर सकते हो, लेकिन अभी नहीं। अगर आपका ये ब्लू है तो आपको यूज नहीं करना है। पहले आप पूरा तरीका सही से जान लेंगे, उसके बाद ही आपको ये बटन का यूज करना है। बहुत से भाइयों को कुछ पता नहीं होता, बस सीधा ये बटन पे क्लिक कर देते हैं, रिव्यू में भेज देते हैं। तो जब आपके फेसबुक पे प्रॉब्लम होगा तो रिव्यू करके भी क्या करेंगे, वो कुछ नहीं करेंगे, और ज़्यादा आप करोगे तो अकाउंट जो आपका डिसेबल कर देंगे। तो यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ नीचे लिखा हुआ है लिमिटेड ओरिजिनलिटी ऑफ कंटेंट, तो ये देख सकते हैं। यहाँ पे भी लिखा हुआ है अदर मोनेटाइजेशन टूल, उस पर प्रॉब्लम है। यहाँ देख लें Unoriginal content, मतलब हर जगह इनके उस पर प्रॉब्लम है। तो ये किसी भी हाल में ये मोनेटाइज नहीं होगा अगर आपके क्राइटेरिया कंप्लीट भी हो जाते हैं तो, ठीक है। तो अगर आपके भी पेज पे इस तरीके से लिख के आ रहा है नो मोनेटाइजेशन ब्रीचेस, ठीक है। अब इससे आप कहेंगे अरे मेरे तो पेज पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप इधर तो देखो, थोड़ा पीछे तो देखो, पीछे पीछे जब आप देखेंगे तब आपको पता चलेगा आपके पेज पे प्रॉब्लम है या नहीं है। तो आपके पेज पे प्रॉब्लम ये है Unoriginal content का, ठीक है। फेसबुक का कहना है कि आप दूसरे की वीडियो डाल रहे हैं, तो आपको भी थोड़ा सा दिमाग लगा के काम करना है ताकि फेसबुक ना पकड़ पाए। तो आप लोग गलती करते हो तो इसीलिए पकड़ लेता है। तो इस सूरत में तो आपका पेज जो है कभी मोनेटाइज नहीं होगा। अब मैंने कहा था ये प्रॉब्लम आती क्यों हो, आपको बताना ज़रूरी है, तो ज़रूरी कुछ नहीं है, बस आपको यही समझना है कि आप दूसरे की वीडियो अगर डाल रहे हो तो ये प्रॉब्लम आपको आनी ही आनी है। अब बात आती है कि इसको सही कैसे करेंगे, दोबारा से जो हमारा सब कुछ सही कैसे होगा। तो सही करने का एक ही तरीका है और कोई तरीका नहीं है। सबसे पहले आपको जितनी भी कॉपी वीडियो होंगी, चाहे वो रील हो चाहे वो लॉन्ग वीडियो हो, सारे के सारे आपको डिलीट करने हैं। क्या करने हैं? डिलीट करने हैं। सिर्फ आपको अपनी ओरिजिनल वीडियोस छोड़ के सारी की सारी वीडियो डिलीट करने हैं, चाहे उस पर मिलियन में व्यूज गए हो, चाहे उसमें हजारों में व्यूज गए हो। अगर आप व्यूज के पीछे भागोगे तो आपका पेज सही नहीं होगा। आपको वीडियो डिलीट करनी ही करनी है। बाकी आपका वॉच टाइम जो है वो रहेगा, घटेगा नहीं, वॉच टाइम रहेगा, फॉलोअर भी आपके रहेंगे, कोई इशू नहीं है। अब आपको करना है सारी के सारी डिलीट कर देनी। अब आपने डिलीट कर दिया, ठीक है। चलो मैं आपको डिलीट करके भी दिखा देता हूँ। कुछ भाई कहते हैं कि वीडियो डिलीट नहीं होती है, तो सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो जो है डिलीट करके दिखा देता हूँ। वापस से हम लोग आते हैं फेसबुक पे और यहाँ से बैक हो जाते हैं, बैक हो जाते हैं और बैक होने के बाद देख लें यहाँ वीडियोस हैं, ठीक है। अब ये सारी के सारे देखो फेक हैं, इसमें कुछ उनकी ओरिजिनल भी होगी जो उनके कैमरे से डायरेक्ट शूट की हो। ये देख सकते हैं एक वीडियो है अट्ठावन किलो अट्ठावन किलो का उभरता सितारा, ठीक है। ये वीडियो मैं आपके सामने जो है प्ले करूंगा। पहले आवाज़ कम कर दूं, आवाज़ कम है। आप यहाँ देख सकते हैं कहीं से इन्होंने जो है वीडियो को उठाया है। यहाँ पे देख सकते हैं कबड्डी इंडिया के नाम से जो है वाटर मार्क भी आ रहा है, मतलब जिस भी चैनल से इन्होंने उठाया उसका वाटर मार्क भी आ रहा है। तो इस तरह की अगर आप वीडियो डालते हो, कॉपी वीडियो है ये, ठीक है। ये मतलब मेरे मेरे कहने का मतलब है कॉपी वीडियो है। और कॉपी वीडियो अगर आप डाल भी रहे हो तो तरीके से डालो, उस पर वाटर मार्क आ रहा है खुला खुला, आप फिर भी वो वीडियो डाले जा रहे हो। तो इसको आपको इस तरह जो है यहाँ से यहाँ डिलीट लिख के आ रहा है, देखें फिर से यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक कर देंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ डिलीट का ऑप्शन आएगा और इस तरह जो है आपको यहाँ से डिलीट कर देना वीडियो। तो जितनी भी वीडियोस इसमें होंगी, कॉपी वीडियो जितनी भी होंगी, जो ये पेज का ऑनर है वो देख रहे हैं वीडियो, तो आपको भी इसी तरह सारी की सारी वीडियो को डिलीट कर देना है, चाहे वो रील हो चाहे वो लॉन्ग वीडियो हो। अगर आपके कैमरे से शूट की गई है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपने कहीं से उठा के अगर इस पर अपलोड किया है तो आपको सारी की सारी वीडियो डिलीट करनी है। अब बात कर लेते हैं, आपने डिलीट कर दी सारी की सारी वीडियो आपने डिलीट कर ली, उसके बाद क्या करना है, ठीक है। उसके बाद देखें फिर से वापस हम लोग आ गए क्रिएटर स्टूडियो में। अब आप सारी की सारी जो है वीडियो डिलीट कर चुके हो, आपको रेगुलर अब क्या करना है, 15 से 20 दिन 25 दिन तक रेगुलर आपको अपनी वीडियो डालनी है। अब वो चाहे अपना गांव दिखाओ, खेल खेत दिखाओ, खलिहान दिखाओ, तालाब दिखाओ, कुत्ते दिखाओ, बिल्ली दिखाओ, साइकिल दिखाओ, मोटरसाइकिल दिखाओ, इंसान दिखाओ, कुछ भी दिखाओ, आपको अपने कैमरे से वीडियो बनानी है। 20 से 25 दिन आपको रेगुलर अपलोड करनी है और बीच-बीच में आपको लाइव भी करना है। ये जब कर लेंगे आप 20 से 25 दिन के बाद, तो ये जो आपका बटन है ना, रिक्वेस्ट अनदर रिव्यू, ये बटन जो है आपका ब्लू हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। ब्लू होने के बाद आप दोबारा से फेसबुक को अपील कर सकते हो। जब फेसबुक दोबारा से आपके पेज को रिव्यू करेगा तो उसको कुछ ऐसा मिलेगा ही नहीं, तो फिर आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। ध्यान रहे, लेकिन आपको बीच में गलती दोबारा नहीं करनी, किसी और की वीडियो आपको अपलोड नहीं करनी है। यही तरीका है दोस्तों सही करने का, और कोई तरीका नहीं है। बाकी आप कुछ भी कर लो, कोई तरीका नहीं, क्योंकि आप कॉपी वीडियो डालते हो, फेसबुक की नज़र पैनी नज़र होती है। तो यही तरीका था दोस्तों, मैंने सारा कुछ आपको बता दिया। और बहुत सारे भाइयों के मुझे मैसेज आ रहे थे इस टॉपिक पे, और बहुत सारे भाइयों के क्राइटेरिया कंप्लीट है, लेकिन यही दिक्कत है सबको। तो जो मैंने बताया इस तरह आप भी फॉलो करके सारे स्टेप आप कर लोगे और थोड़ा धीरज रखोगे, वेट करोगे, तो आपका भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। बस अच्छी लगी हो तो जाते जाते लाइक वाला बटन जरूर दबा दें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। तो मिलता हूं आपसे जल्दी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।